तब दीदी ने वोला पोज सर की चेनिंग पे ध्यान दे महनत कर तेरी अभी शुरुआ थे तू भी कर सकती है तो मैंने महनत की दिन जाद बहुत चारी मैंना पर मेरी कहानी यहाँ शुरू नहीं होती मैं कस्मीर की एक छोटी से गाउंकी हूँ मेरे पापा दिन भर खेती करते है और मम्मा वक्रियस मालती है मेरी बहन शेवानी छोटी है पर मेरे सबसे ज्यादा ख्याल वो ही रखती है और सबसे ज्यादा तंग भी वो ही करती है जब मैं तयार होती हूँ ना मा बोलती है कि मैं सबसे सुन्दर हूँ मा भी ना पर हूँ ना मैं सुन्दर बच्पन से ही मुझे स्कूल बहुत पसंद था पहले लगता था कि मैं नहीं जा पाऊँगी क्योंकि मैं अलग हूँ ना लेकिन किसी ने भी मुझे अलग होने का एहसास नहीं दिला रहा सारा दिन मैं और मेरे दोस्त खेलते रहें पहार और पेर पर चड़ जाते जब पहली बार मैं पेर पर चड़ी तब डर गए लेकिन मैं नहीं लेकिन जब लोग मुझे घूरते हैं ना मुझे बहुत बुरा लगता था पर अब नहीं क्योंकि मुझे पता है कि मैं लाखों में एक हूँ किसी में कोई कमी नहीं होती बस थोड़ी महनत की जरूरत होती है मैंने इन कहानियों से बहुत कुछ सीखा है सच में इसी में कोई कमी नहीं होती कि मैं लाखों में लाखों में में लाखों में मैंने रर्षाब